किसान भाइयों, जैसा कि आप सभी लोग गेहूं की फसल लेते ही हैं और कोई भी फसल आज के ज़माने में जो भी ली जाती है, आज के युग में ली जाती है, तो हमारे मृदा की क्षमताएँ जो है वो उसकी उत्पादक क्षमता के अनुसार उसको पोषक तत्व नहीं प्रदान प्रदान कर पाती हैं। इसलिए उन्हें ऊपर से हमें रासायनिक खाद या हरी खाद या गोबर की खाद या किसी न किसी रूप से उर्वरक उनको पोषक तत्व पौधों को प्रदान किया जाना आवश्यक होता है। हम यहाँ जो गेहूं में रासायनिक उर्वरक की बात करते हैं कि अगर गेहूं की फसल पूर्णतया सिंचित है तो उसमें करीबन 100 से 120 किलो नत्रजन, 60 किलो स्फुर, 40 किलो पोटाश की आवश्यकता पड़ती है। अगर अर्धसिंचित हमारी गेहूं की फसल है तो उसमें 60 किलो नत्रजन, 30 किलो स्फुर और 20 किलो पोटाश की आवश्यकता पड़ती है। जहाँ तक स्फुर और पोटाश का सवाल है, उसे हमें आधार खाद के रूप में ही देना आवश्यक होता है या जब हम खेत की बुवाई कर रहे हैं उसी समय खेत में मिला देना चाहिए। इसके साथ में नत्रजन की आधी मात्रा भी खेत में उसी समय मिला देते हैं। बाकी बचे हुए नत्रजन की मात्रा प्रथम एवं द्वितीय सिंचाई के बाद में उसको बराबर बराबर भागों में बांट करके उर्वरक को देना चाहिए। उर्वरक को देते समय यह ज़रूर ध्यान रखना चाहिए, आजकल सीड ड्रिल हैं और सीड ड्रिल के द्वारा सामान्य रूप से हमारे किसान भाई आजकल गेहूं की बुवाई करते हैं, तो सीड में सीड ड्रिल में फर्टिलाइज़र बहुत आसानी से बीज की जो हमारी कतार होती है, बोने की कतार होती है, उसके बगल में चला जाता है। टॉप ड्रेसिंग करते समय भी इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि जो पानी सिंचाई के बाद जब हम उर्वरक देते हैं तो खेत में पानी ज़्यादा भरा नहीं रहे, हल्की मिट्टी गीली होना चाहिए ताकि यूरिया, क्योंकि ऊपर से हम यूरिया ही देते हैं, बाकी तो मृदा में मिल जाती है, तो जिससे यूरिया जो है संपूर्ण रूप से घुल करके जड़ों के पास तक पहुंच जाए। ज़्यादा पानी अगर खेत में होगा तो वो नुकसानदायक ही रहता है, उससे कोई फ़ायदा नहीं रहता। इस तरह से नत्रजन, स्फुर, पोटाश का प्रबंधन गेहूं में करना चाहिए। धन्यवाद।